इंडिया गठबंधन ने दिया nitish kumar को उप प्रधानमंत्री बनने का ऑफर। लोकसभा चुनाव के नतीजे धीरे धीरे आने लगे हैं। एनडीए इस समय आगे है, वहीं इंडिया गठबंधन भी चुनाव में पहले से बेहतर स्थिति में है। एनडीए दो सौ निन्यानवे सीटों पर आगे है। nitish kumar को उप प्रधानमंत्री का ऑफर मिला है। लोकसभा चुनाव के नतीजे धीरे धीरे आने लगे हैं। एनडीए इस समय आगे है, लेकिन इंडिया गठबंधन भी चुनाव में पहले से बेहतर स्थिति में है। एनडीए दो सौ निन्यानवे सीटों पर आगे है। इसमें जेडीयू की चौदह सीटें शामिल हैं। ऐसे में सरकार बनने में जेडीयू एक महत्वपूर्ण भूमिका में है। इस बीच सूत्रों के मुताबिक इंडिया गठबंधन ने nitish kumar को उप प्रधानमंत्री बनाने का ऑफर दिया है। इससे पहले सूत्रों के मुताबिक ही शरद पवार ने भी nitish kumar से बात की है। हालांकि जेडीयू की ओर से ये कहा गया है कि वह एनडीए का ही हिस्सा रहेगी। यहाँ पर आपको बता दें कि जब nitish kumar बिहार में महागठबंधन की सरकार चला रहे थे और कांग्रेस के अलावा आरजेडी साथ थी, तो nitish kumar ने ही विपक्षी दलों को एकजुट करने के लिए बैठकें शुरू की थी, लेकिन बाद में उन्होंने महागठबंधन का साथ छोड़ दिया था। यही नहीं, महागठबंधन का साथ छोड़ने के बाद nitish kumar ने bjp से हाथ मिला लिया था और एनडीए का हिस्सा हो गए थे। यही वजह है कि इस समय राजनीतिक हलचल तेज है। रुझानों के मुताबिक इस समय bjp दो सौ अड़तीस सीटों पर आगे चल रही है, वहीं तीन सीटों पर जीत दर्ज कर चुकी है। इसके अलावा इंडिया गठबंधन दो सौ अट्ठाईस सीटों पर आगे है। इससे पहले दिल्ली के दौरे पर आई बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar ने सोमवार को पटना रवाना होने से पहले केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के साथ फोन पर लंबी बातचीत की थी। वहीं सोमवार को दिन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी मुलाकात की थी। पीएम आवास पर प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात और इसके कुछ घंटे बाद ही bjp के रणनीतिकार एवं केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के साथ फोन पर हुई nitish kumar की बातचीत को मंगलवार को होने वाली काउंटिंग और चुनावी नतीजों के बाद बनने वाली सरकार के गठन के लिहाज से काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा था।